हेलो फ्रेंड्स, मैं Ruchi Verma, आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको कद्दू की सब्जी बनाकर दिखाएँगे। कद्दू की सब्जी बनाने के लिए हमने पहले से ही कद्दू को धुलकर काट लिया है। ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। मेथी दाने, लहसुन, हरे मिर्च का पेस्ट। गैस पर हमने अपनी कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें मेथी के दानों को डालेंगे, लहसुन, इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम पकाएँगे। लहसुन हमारा पक चुका है। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, थोड़ा सा पानी डालकर सभी मसालों को हम पका लेंगे। नमक स्वाद अनुसार। अब हम इसमें कद्दू को डालेंगे और इसे चला लेंगे। हम कद्दू में पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। कद्दू को हम चला लेंगे और इसे मीडियम आंच में ही हम पकाएँगे। अब हम इसको ढक कर 10 मिनट के लिए पका लेंगे और इसे हम बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। अपने कद्दू को हम खोलकर एक बार देख लेते हैं। हमारा कद्दू बनकर तैयार है। अब हम अपनी गैस बंद कर देंगे और इसको बाउल में सर्व कर लेंगे। हमारा कद्दू बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसमें हरी धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं।
ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइए। Okay friends, bye.